हेलो तो आज हम सीखेंगे पग डबल करना। अब आप कहेंगे कि पग डबल करने की क्या ज़रूरत है, क्या सीखने की ज़रूरत है? तो मैं आपको बता दूँ, ये मैंने कई बार किया हुआ है। कई बार ऐसा होता है कि टाइम नहीं होता बाहर जाने का, मार्केट जाने का तो हमें घर पे ही करना पड़ता है। भाई कह देते हैं, पापा कह देते हैं, या कोई भी रिश्तेदार जो शादी में आया है, टाइम नहीं है तो कह देते हैं। तो मैं ये पग डबल करने वाली हूँ और आप मेक श्योर करें कि जब आप पग डबल करें तो बिल्कुल सिमिलर धागा लें ताकि धागा अलग से दिखाई ना दे, है ना? मेक श्योर करें। तो इसके लिए करना क्या है, पहले पग को सिंपली पूरा खोल लें, है ना? सिरे से पकड़ के बिल्कुल खोल लें। ये कपड़ा बहुत अच्छा होता है, ये धुली हुई पग नहीं है, यूज़ की हुई नहीं है, तो ये आसानी से खुल जाएगी, आराम से आप इसे डबल कर सकते हो, है ना? तो एक सिरे को पकड़ के उसके बिल्कुल अपोजिट वाला दूसरा सिरा ढूंढना है आपको, है ना? ये दूसरा सिरा है और इन दोनों सिरों को मिलाकर देख लेना कि इनका पीछे से लूप बन रहा है या नहीं। पहली बात है, अगर लूप नहीं बन रहा है तो आपने सही नहीं पकड़ा है, है ना? ये जैसे मैंने ये पकड़ा है और इसके दूसरी साइड बिल्कुल लूप बन रहा है है ना? जैसे हम अक्सर कपड़ा डबल करते हैं कोई भी सूट काटने के लिए या कैसे भी, तो वैसे आपको डबल करना है है ना? और ये हमको सिलाई कहाँ से शुरू करनी है? खुले सिरे से शुरू करनी है और लूप तक ले जानी है, ठीक है? और बिल्कुल लूप तक सिल मत देना, पूरी वीडियो देखकर उसके बाद ही डबल करना शुरू करना। ऐसा नहीं हो कि पहले तो एंड तक सिल दिया, काम ख़राब कर दिया, फिर बाद में कह रहे हो कि हमें तो समझ में नहीं आया, पहले पूरी वीडियो देख लो, है ना? तो पहले मैं आपको ये पग दिखा दूँ, प्रोफेशनल सिली हुई है, स्टिच की हुई है, तो इसमें भी कपड़ा ऊपर नीचे दिखाई दे रहा है, है ना? धागा भी थोड़ा सा अलग हो सकता है। प्रोफेशनली आजकल ऐसे ही काम होने लग गए हैं, पचास सौ रुपये लेते हैं फिर भी अच्छे से काम नहीं करते, लेकिन हम इससे खुद अच्छे तरीके से कर सकते हैं, है ना? तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ कैसे ऊपर नीचे रखना है। पहले फ्लैट करके पहला एक लड़ रखना है, फिर उसके ऊपर दूसरा लड़ फ्लैट करके रखना है, और जो ऊपर वाला लड़ है उसके आपको बिल्कुल किनारे पे स्टिचिंग करनी है। एक दो बार में नहीं होगा, तीसरी बार में आप आराम से कर सकोगे, है ना? अगर आप प्रोफेशनली सिलाई नहीं करते फिर भी आप आराम से कर सकोगे इसे डबल, है ना? तो ये मैं बिल्कुल किनारे किनारे पर स्टिच लगा रही हूँ और ये मैंने कैमरे का एंगल भी बदल दिया ताकि आपको सही से समझ में आ सके, है ना? ये देखो कितने प्यारे तरीके से मैं ऊपर नीचे रख के से कर रही हूँ। तो मैं कहानी बना बताती हूँ आपको, जो मैंने पहली बार पग स्टिच की थी, डबल की थी, तो उसमें मेरे जीजा की पग मैंने डबल की थी, भाई की शादी थी, बड़े भाई की, ताऊ जी के लड़के की, और जीजा जी सड़बाला बने हुए थे। तो उन्होंने कहा कि मेरे पास टाइम नहीं है मार्केट जाने का, तो तुम डबल कर दो। मैंने कहा मुझे तो करनी आती नहीं, हम्म। तो जीजा ने मुझे सिखाया, पहले आधी डबल की और फिर मुझे कहा कि आगे तुम डबल कर दो। मैंने कहा ठीक है। मैंने की, मैंने सिरे तक कर दी। जीजा जी ने बताया भी नहीं छोड़ना है, उन्हें भी खुद नहीं पता था। उन्होंने क्या किया, सिरे से थोड़ी सी काट के फिर कैंची अंदर डाली, है ना। तो मैं आपको मेन चीज़ यही सिखाने वाली हूँ कि लास्ट में आपको क्या करना है, है ना। आपको लास्ट में पूरा नहीं सिल देना है, लूप से पहले डेढ़ इंच छोड़ देना है, जिससे हम थोड़ी सी कटिंग करेंगे। मैं आपको अच्छे तरीके से दिखाऊंगी कि कैसे आपको ये करना है।
है ना। कैंची डालने के लिए अंदर, ताकि हम सिरे तक कटिंग कर सकें, उसके लिए हमें जगह छोड़नी है और वो कैसे बनानी है ये मैं आपको आगे वीडियो में बता रही हूँ। पहले मैं सिरे तक कर लूँ सिलाई, है ना। तो ये सिरा आने वाला है हमारा, तो उससे कुछ देर पहले मैं रुक गई हूँ और सिरे से, लूप से पहले डेढ़ या दो इंच पहले आप रुक जाएं। अगर आपने कभी ऐसा काम नहीं किया है तो दो इंच पहले रुक कर वहाँ पर निशान लगा लें, है ना। डेढ़ इंच तो आपके लिए कम रहेगा, मैं तो कई बार किया हुआ है इसलिए मैं कर सकती हूँ। तो दो इंच पहले आप निशान लगा लें और जहाँ आपने निशान लगाया वहाँ तक सिल लें, है ना। अब सिल के इसे हटा लो, है ना। अब क्या करना है, ये जो लूप है हमारा दो इंच का हमने छोड़ रखा है, इसे बिल्कुल सही से स्ट्रेच करके इसका सेंटर निकाल लेना है आपको सही से, बिल्कुल आगे पीछे मत करना, फिर वहीं गड़बड़ हो जाएगी, है ना। तो सेंटर निकाल के यहाँ से अंदर की तरफ डेढ़ या दो इंच, दो इंच से ज़्यादा मत काटना, नहीं तो फिर आगे पीछे टेढ़ा मेढ़ा सा कटिंग हो जाएगी, है ना। डेढ़ इंच काटना है या ज़्यादा आपको मतलब प्रोफेशनली थोड़ी सी दिक्कत हो रही है तो आप दो इंच काट लो, है ना। तो मैं डेढ़ इंच काटूंगी, आप चाहें तो दो इंच काट सकते हैं। तो ये मैं आपको दिखाती हूँ आगे मैं क्या कह रही हूँ। तो ऐसे अंदर कैंची डाल के आपको डेढ़ इंच काट लेना है और उसके बाद सिरे तक जो हमने सिलाई छोड़ी थी दो इंच, वो पूरी सिलाई हमें फिनिश कर लेनी है, है ना। उसे पूरा फिनिश कर लेना है। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ आगे आपको क्या करना है। पहले इसे पूरा करके और यहाँ पर डबल आप सिलाई कर लेना है ना। तो ये अब इसे निकाल लो बाहर कपड़े को, है ना। तो आगे हमें क्या करना है, पहले तो आप ये सिलाई देखो कितनी सुंदर आई है, बिल्कुल किनारे पर कितने मतलब ऐसी लग ही नहीं रही कि घर पे सिली है, बिल्कुल प्रोफेशनल से भी ज़्यादा अच्छी लग रही है ये। तो पचास सौ रुपये ख़राब करने के बजाय आप घर पे भी इसे डबल कर सकते हैं बड़े इजीली, और चार पाँच मिनट का काम है, उससे ज़्यादा नहीं। तो ये जो हमने लूप छोड़ा था, तो यहाँ से हमें अंदर की तरफ पूरी कटाई करनी है, तभी तो पग डबल होगी। ये आखिरी इसका स्टेप है। तो इसके लिए आप ऐसा करिए, सिलाई से पकड़ पकड़ के पहले इसे झटका लीजिए ताकि कपड़ा बराबर हो जाए, क्योंकि ये यूज की हुई नहीं है, धुली हुई नहीं है, तो ये आराम से हो जाएगी, है ना, सही हो जाएगी। तो जो हमने लूप जहाँ छोड़ा था वहाँ पर हमें बराबर कपड़ा करके और काटना है। ये यहाँ पर बराबर हो गया। अगर आप चाहें तो नीचे लटा कर भी इसे सही करके फिर काट सकते हैं, है ना। और ये आप इस तरीके से भी काट सकते हैं जैसा मैं अब मैं करने वाली हूँ। आप नीचे मतलब रख के हाथ से थोड़ा थोड़ा प्रेस कर लें जहाँ पर निशान बन रहा है, क्योंकि ये फुल वॉल कपड़ा है तो इस पर निशान आराम से बन जाएगा, हाथ से ही बन जाएगा। थोड़ा थोड़ा प्रेस करके निशान बना दीजिए और फिर उसी निशान से काट लीजिए। अब मैं आपको काट के दिखा रही हूँ। ये मैंने काट लिया और ये कितनी सुंदर कटिंग हुई है, इसकी कितनी सुंदर सिलाई हुई है। और ये देखिए फुल वॉल का निशान भी है इस पर, है ना, ये वाला। तो इस तरीके से आप भी आराम से घर पे डबल कर सकते हैं। अपने भाई की मदद कीजिए, अपने पापा की मदद कीजिए, मेरी तरह अपने जीजा जी की भी मदद कीजिए। उन्हें अगर मार्केट जाने का टाइम नहीं है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.